कई बार जरा सी लापरवाही बड़े बड़े हादसों का कारण बन जाती है। एक्सीडेंट इतने भयावह होते हैं कि किसी के भी रोंगटे खड़े हो जाएं। ऐसे ही कुछ भयानक एक्सीडेंट के बारे में हम आपको बताते हैं और एक्सीडेंट को देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। एक्सीडेंट हाईवे का है, जहां पर तेज रफ्तार फोर व्हीलर ने ऑटो को इतनी जबरदस्त टक्कर मारी कि ऑटो के परखच्चे उड़ गए। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि किस तरह से ऑटो हाईवे को क्रॉस कर रहा है और सामने से आ रही वाइट कलर की गाड़ी ऑटो को इतनी जबरदस्त टक्कर दे रही है कि ऑटो घिसता हुआ डिवाइडर पर जाकर पलट गया है। वहीं कार भी दो से तीन बार रोड पर घूम गई और कार का बोनट बाहर आ गया। ये गंभीर हादसा उस वक्त हुआ जब ऑटो वाला हाईवे को क्रॉस कर रहा था। सामने से आ रहे कार चालक को दिख रहा था कि सामने ऑटो है जो हाईवे को क्रॉस कर रहा है, लेकिन फोर व्हीलर की स्पीड कम नहीं हुई और वो धड़ाम से ऑटो से भिड़ गई। ऑटो पलटी खाकर डिवाइडर में घुस गया और ऑटो की हालत चकनाचूर हो गई। यह हादसा हाईवे में लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हुआ। ऐसा ही एक हादसा हुआ एक और हाईवे पर, जो कि किसी की भी रूह कपा सकता है। इस हादसे में आप देख सकते हैं कि एक ट्रक जो सामने से आ रहा है उस सामान से लोड है, एक रास्ते से वो बाहर आ रहा है और वहीं सामने से हाईवे वाले रोड से एक बाइक सवार आता दिख रहा है, जो अपनी बाइक को कंट्रोल नहीं कर पाया और ट्रक में जा घुसा। एक्सीडेंट सिर्फ ट्रक में घुस जाने तक का ही नहीं रहा। जैसे ही बाइक सवार ट्रक से जोरदार तरीके से टकराया, वैसे ही एक ब्लास्ट हुआ और आग फैल गई। आग ने बाइक सवार को अपनी चपेट में ले लिया। वहां मौजूद आसपास खड़े हुए लोग दौड़ लगा कर गए और बाइक सवार को किसी तरह से ट्रक से दूर किया और आग बुझाई। ये गनीमत रहा कि बाइक सवार ने हेलमेट लगाया हुआ था और हेलमेट की वजह से टकराने के दौरान उसके सिर पर चोट नहीं आई और आग भी हेलमेट की वजह से रुक गई। एक बार फिर देखिए ये हादसा कितनी बुरी तरीके से हुआ। उधर से ट्रक बाहर निकलता है और इधर से बाइक सवार अपनी गाड़ी को कंट्रोल न कर पाने के कारण ट्रक में जोरदार तरीके से भिड़ जाता है और एक ब्लास्ट के साथ लगती है आग, जो बाइक सवार को अपनी चपेट में ले लेती है। आसपास के लोग मदद के लिए बाइक सवार के पास पहुंचते हैं और किसी तरह उसकी जान बचाते हैं। ऐसे ही एक और हादसे के बारे में हम आपको बताते हैं जो किसी हाईवे पर नहीं बल्कि टोल टैक्स पर हुआ। इस हादसे में आप देखेंगे कि किस तरह से एक बस टोल टैक्स पर आकर रुकती है और टोल टैक्स देने के बाद वहां पर जमीन के अंदर से निकल रहे दो पिलर हैं जो कि टोल टैक्स पर रुकने के लिए ऑटोमेटिकली वहां पर लगाए गए हैं, जो अपने आप नीचे हो जाते हैं।
बस निकल जाती है और बस के ठीक पीछे एक फोर व्हीलर भी चल रही है। शायद फोर व्हीलर वाला बिना टोल टैक्स दिए टोल टैक्स को पार करने की फिराक में है, लेकिन उसका ये मोटिव पूरा नहीं हो पाया, क्योंकि जैसे ही बस निकली टोल टैक्स पर लगे ऑटोमेटिक पिलर वापस से ऊपर आने लगे। ये गाड़ी इन पिलर्स को पार नहीं कर पाई और धड़ाम से इन ऑटोमेटिक पिलर से टकरा गई। गाड़ी की स्पीड तेज़ होने के बाद भी इन ऑटोमेटिक पिलर का तो कुछ नहीं बिगड़ा, लेकिन गाड़ी को झटका लगा और गाड़ी एक साइड हो गई। लेकिन टोल टैक्स पर बिना टोल दिए जाने वालों की कमी नहीं है, जो अपना दिमाग लगाने से बाज नहीं आते। ऐसा ही एक नज़ारा इस टोल टैक्स पर वापस देखने को मिला, जब एक फोर व्हीलर टैक्स देकर निकल रही थी और उसके पीछे एक और फोर व्हीलर वाले ने जाने की कोशिश की और पहले की तरह ये भी ऑटोमेटिक पिलर से टकरा गया। इसके बाद शायद चालक को समझ आया कि बिना टैक्स दिए जाना सही नहीं। वीडियो में आप देख सकते हैं कि किस तरह से गाड़ियां ऑटोमेटिक पिलर से टकरा गई। इस टक्कर को देखकर लगता है कि कोई बड़ा हादसा भी हो सकता था। ऐसे ही हाईवे और रोड पर वाहन चालकों की लापरवाही से कई बार बड़े बड़े हादसे हो जाते हैं, जो किसी की भी रूह कपा सकते हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.